Hey family, welcome to Sunita's kitchen. आज हम रेस्टोरेंट स्टाइल एक बहुत ही अच्छी ग्रेवी बनाएंगे जिससे आप काफ़ी सारी सब्जियां बना सकते हैं। तो इसी ग्रेवी में से हमने बनाया है Butter Paneer Masala, जो बहुत ही यमी बनेगा। साथ ही हमने बनाई है methi matar malai, जो फटाफट और क्विक बनेगी। इसके बाद हमने बनाया है Bhindi Masala। यो ये तीनों सब्जियां होटल में काफ़ी पसंद की जाती है। अगर आपके पास ये ग्रेवी रेडी है तब आप पंद्रह से बीस लोगों का खाना फटाफट बना सकते हैं, वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल। तो फटाफट पहले हम ग्रेवी बना लेते हैं दोस्तों। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, बहुत ही यूज़फुल वीडियो है। दो टेबल स्पून ऑयल में हम कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। दो तेज़पत्ता, दो सिनेमन स्टिक मैंने डाली है, दो लौंग और दो छोटी इलायची यहाँ पर मैंने डाल दी है। थोड़ी सी मसालों की खुशबू हम आने देंगे, हल्का सा भुनेंगे। इसके बाद जो मैंने यहाँ पर यूज़ की है वो लिया है मैंने पाँच मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने इस तरह से लंबाई में कट किया है। आप रफली कैसे भी इसे चॉप कर सकते हैं। फुल फ्लेम पर हम प्याज को थोड़ा भुनेंगे। प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा इस पर कलर आने देंगे, क्योंकि हमें रेड ग्रेवी चाहिए रेस्टोरेंट स्टाइल, तो प्याज का कलर हम लाइट ही रखेंगे। तो एक से दो मिनट लगेंगे। साथ ही हम इसमें डाल रहे हैं दस कली लहसुन की, दो से ढाई इंच अदरक का टुकड़ा, दो ग्रीन चिलीज़ मैंने यहाँ पर डाल दी है। प्याज के साथ ही डालेंगे ताकि सारी चीज़ें एक, एक साथ भुन जाएं। तो फटाफट ये ग्रेवी बनती है दोस्तों, और बहुत सारी चीज़ें इससे आप बना सकते हैं। पाँच टमाटर मैंने मीडियम साइज़ के लिए हैं, लंबाई में कट किए हुए, ये भी मैंने ऐड कर दी हैं दो मिनट के बाद। और टमाटर को हमें थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेना है। ग्रेवी बनाते समय एक बात का जो खास ध्यान रखना है, जो आपको टिप फॉलो करना है दोस्तों, अगर आपको ये ग्रेवी स्टोर करके रखनी है तब आप इसमें नमक भी नहीं डालें और कोई मसाले भी ऐड ना करें। जब आप कोई भी इसमें से डिश बनाएंगे उसी समय इसमें फ्रेश मसाले यूज़ करें ताकि उनकी अच्छी खुशबू आए। तो चार से पाँच मिनट इसे मैंने कवर किया था। टमाटर अच्छे से मशी हो गए हैं। अभी हम बीस काजू लिए हैं, थोड़ा सा सोक करके रखा था मैंने इसको मिल्क में, तो ये भी डाल देंगे और एक से दो मिनट हम जला देंगे। काजू इसमें अच्छी सी एक रिचनेस लाते हैं। गैस मैंने बंद कर दिया। ठंडा करके इसे हम अच्छे से ग्राइंड करेंगे। तो तेज़ पत्ता इसमें से मैं निकाल लेती हूँ, बाकी इसमें लौंग और दालचीनी हम रहने देंगे। और ठंडा करके इस ग्रेवी को हम बिल्कुल स्मूथली ऐसे इस तरह से पेस्ट बना देंगे। अभी इसमें हमने कोई कलर भी नहीं डाला है, कोई मसाले नहीं, नमक नहीं। अगर आप कलर और मसाले डालते तो इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो अभी हम इसे स्टोर करके रखेंगे। सेकंड डे पे मैं इसमें से Butter Paneer Masala बना रही हूँ। इसके लिए हमें एक स्मूथ ग्रेवी चाहिए, तो हम थोड़ा सा इसे छान लेंगे।
तो इसे मैंने अच्छी तरह से छान लिया है दोस्तों। बहुत स्मूथ ये ग्रेवी बन गई है, Butter Paneer Masala की ग्रेवी जैसे होती है। तो अभी हम Butter Paneer Masala बनाना शुरू करते हैं। एक पैन मैंने रखा है, दो टेबल स्पून इसमें मैं ऑयल ऐड कर रही हूँ और एक से डेढ़ टेबल स्पून हम इसमें बटर डालेंगे। थोड़ा सा इसे हम मेल्ट होने देंगे। तो गरम मसाले वगैरह सारे ग्रेवी में हमारे ऐड किए हुए हैं, तो हमें अभी कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट हम इसमें एक से डेढ़ बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। तो करीब ये डेढ़ प्याज है जिसे मैंने बारीक चॉप किया है। Butter Paneer Masala का हम मसाला रेडी कर रहे हैं। अगर इस स्टेज पर आपकी ग्रेवी रेडी है तो सारी चीज़ें बहुत ही क्विकली इसमें से रेडी हो जाती हैं। हल्का सा प्याज को भून लेना है। इसमें मैंने एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डाला हुआ है। हाफ टी स्पून इसमें मैंने हल्दी पाउडर डाला है। एक टीस्पून मैंने इसमें धनिया पाउडर का डाला है। थोड़ा सा भून लेंगे मसालों को प्याज के साथ। गैस को सिम करके यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का टोमेटो का प्यूरी इसमें डाला हुआ है। टमाटर को भी हम थोड़ा भूनेंगे घी छोड़ने तक। तो करीब तीन कप के करीब मेरी इसमें से ग्रेवी बनी है, तो एक कप ग्रेवी अभी यहाँ पर मैं ऐड करूँगी। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से इसमें ग्रेवी ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से हमें भून लेना है। थोड़ा सा बाउल में मैंने पानी डाला है जिसमें ग्रेवी थी। फुल फ्लेम करके अभी हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। आप चाहें तो इस स्टेज पर थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर डाल सकते हैं, या फिर अगर आप Kashmiri red chilli powder add कर रहे हैं तो अच्छा सा कलर इसमें आ जाता है, जैसे कि मैंने किया हुआ है। ग्रेवी को हम एक से दो मिनट भून लेंगे अच्छे से। इसके बाद डेढ़ कप के करीब मैंने इसमें पानी डाला है। ग्रेवी को हमें प्रॉपरली अच्छे से पकाना है, सारे मसाले उसमें फ्लेवर छोड़ दें तब तक हम इसे पकाएंगे। तो अभी हम गैस का फ्लेम सिम करके ढक देंगे इसे। पाँच से सात मिनट अच्छे से हमें इसे कवर करके रखना है। तो करीब पाँच से सात मिनट हो चुके हैं दोस्तों। इसे हम खोल के अभी बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। ग्रेवी हमारी बहुत ही स्मूथ और थिक होने लग गई है, तो इसमें हम पनीर ऐड करेंगे। 150 ग्राम मैंने इसमें पनीर क्यूब्स डाले हैं। नमक डालेंगे हम स्वाद अनुसार।
एक टीस्पून मैंने हाथ से क्रश करके कसूरी मेथी भी इसमें ऐड कर दी है। थोड़ा सा मिला देंगे। Butter Paneer Masala में जो हल्की सी मिठास होती है तो आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी शुगर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने डेढ़ टेबल स्पून के करीब फिर से इसमें बटर डाला है। पनीर, Butter Paneer Masala है तो इसमें बटर आप डालेंगे तो उतना अच्छा लगेगा। कवर कर देते हैं इसको दो से तीन मिनट के लिए, पनीर थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और ग्रेवी का फ्लेवर आए। तो चलिए हमारी Butter Paneer Masala तो रेडी हो गई है फटाफट। Butter Paneer Masala को हम थोड़ा सा क्रीम और हरा धनिया से गार्निश करके सर्व करेंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में methi matar malai। तो एक कढ़ाई मैंने फिर से गैस पे रखी है, दो टेबल स्पून करीब मैंने इसमें ऑयल के डाला है। एक टेबल स्पून मैं इसमें करीब बटर का भी डालूँगी, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। वन टीस्पून रेड चिली पाउडर मैंने इसमें डाला है, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, दो टीस्पून मैंने इसमें धनिया पाउडर का डाला है। मसालों को बिल्कुल लो फ्लेम पर हम थोड़ा सा भूनेंगे। इसके बाद एक कप ग्रेवी करीब मैं इसमें ऐड करूँगी। थोड़ा सा ग्रेवी को हम भूनेंगे, थोड़ा सा जब तक ये घी रिलीज़ कर दे। ऑयल यहाँ पर सेपरेट हो गया है, ये अच्छे से भुन गई है। अभी हम इसमें कसूरी मेथी डालेंगे। तो चार से पाँच टेबलस्पून मैंने कसूरी मेथी इस तरह से डाली है क्रश करके। ये इंस्टेंट मेथी मटर मलाई है, तो कसूरी मेथी से ही हम इसे बना रहे हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है, एक बार आप ट्राई ज़रूर करें। हाफ कप इसमें मैंने बॉयल मटर के डाले हैं। जब मेथी का सीज़न नहीं रहता तो आप इस तरह से भी methi matar malai बना सकते हैं। हाफ कप के करीब मैंने यहाँ पर मलाई थोड़ा सा दूध के साथ ऐड की है। methi matar malai है तो इसमें मलाई की क्वांटिटी तो जाएगी, तो हाफ कप करीब इसमें मैंने मलाई डाली है दूध के साथ। थोड़ा सा और भून लेंगे। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, थोड़ा सा मिला देंगे। वन फोर्थ टी स्पून यहाँ पर मैंने शुगर भी डाला है हल्की सी मिठास के लिए। आप ज़रूर ट्राई करें, बहुत अच्छी लगती है हल्की सी स्वीटनेस इसमें। अभी हाफ कप करीब मैंने इसमें दूध डाला है और दो से तीन मिनट इसे कवर करेंगे। बस पाँच मिनट के अंदर आपकी methi matar malai भी रेडी हो जाएगी। और यकीन करिए ये बहुत ही टेस्टी बनती है, एक बार ट्राई ज़रूर करें। पर कसूरी मेथी आप जो भी यूज़ करें वो थोड़ी सी ग्रीनिश होनी चाहिए, तो किसी अच्छे ब्रांड की आप डालें। देखिए देखने में कितनी यमी लग रही है। किसी नॉन या फिर रोटी के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं।
तो हमारी सेकंड रेसिपी भी रेडी है दोस्तों, ज़रूर ट्राई करें। थर्ड रेसिपी हमारी है भिंडी मसाला। तो 300 ग्राम करीब मैंने भिंडी वन बाय टू कर ली है, एक भिंडी में से दो पीस किए हैं मैंने। तो एक पैन भी रखा है मैंने, साथ ही फ्राई करने के लिए भिंडी को मैंने एक कढ़ाई भी रखी है। तो भिंडी को हमें हाफ़ डन करना है, फिफ्टी परसेंट ही कुक करना है और ये थोड़ी सी ग्रीन और खड़ी दिखनी चाहिए, बिल्कुल इसे आप ज़्यादा पकाएं नहीं भिंडी को, थोड़ी सी होल भिंडी दिखनी चाहिए। हाफ डन करेंगे, फिफ्टी परसेंट ही पकाएंगे। नमक डाल दिया मैंने, थोड़ा सा भिंडी पर भी हम नज़र रखेंगे। और यहाँ पर पैन में हम इसका मसाला बनाना रेडी करते हैं। तो दो टेबल स्पून ऑयल मैंने फिर से डाला है इसमें। थोड़ा सा ऑयल गर्म हो तो एक टीस्पून इसमें हम जीरा डालेंगे। जीरे को थोड़ा सा क्रैकल होने देते हैं। दो बारीक कटे हुए प्याज बिल्कुल चॉप करना है अच्छे से और इसमें ऐड कर लेना है। प्याज को हम हल्का सा पकाएंगे। अदरक और लहसुन दो चम्मच भर के मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। वैसे तो ग्रेवी में जिंजर गार्लिक है, अगर आप चाहें तो करें, पर भिंडी मसाला में ये बहुत ही अच्छी लगती है। तो मैंने इसे थोड़ा सा ग्रेट कर लिया है अदरक और लहसुन को, वो भी ऐड कर दी है। दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई डाल दी है मैंने। थोड़ा सा भून लेंगे सारे मसालों को। अभी हम हाफ कप यहाँ पर ग्रेवी डाल रहे हैं। ये बहुत ही ग्रेवी वाली सब्जी नहीं होती है, तो इसमें मैंने ग्रेवी का यूज़ जो है वो कम किया है, थोड़ी सी लटपटी सी बनती है, तो हाफ कप सफिशेंट होगी। थोड़ा सा भूनेंगे। अभी मसाले जो यहाँ पर दोस्तों हैं ना, मैं दो बार ऐड करूँगी, आप ध्यान से देखें। आधे मसाले मैंने ग्रेवी में डाले हैं, आधे हम भिंडी डालने के बाद उसके ऊपर डालेंगे ताकि भिंडी अच्छी सी मसालों में कोट की हुई दिखे। तो आधे मसाले मैंने half tea spoon red chilli, एक टीस्पून धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर और नमक ग्रेवी का डाला है। भिंडी में नमक हमने ऑलरेडी डाल दिया है फ्राई करने में। दोस्तों ज़रूर से ये रेसिपीज़ ट्राई करें। आपको अगर मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें और शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। भिंडी भी मैंने निकाल दी है, इसे बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई किया है मैंने, ग्रीन रहनी चाहिए। अभी हम एक टमाटर मोटा कटा हुआ, एक शिमला मिर्च इस तरह से स्क्वायर में कटी हुई ग्रेवी में डालेंगे। इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस एक मिनट के बाद ही हम इसमें भिंडी ऐड करेंगे।
गरम मसाला पाउडर एक टीस्पून मैंने डाला है, थोड़ा सा मिला देंगे। भिंडी को यहाँ पर ऐड कर देते हैं अभी, ज़्यादा पकाने की इसको ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा टमाटर वगैरह जो है वो होल दिखना चाहिए। हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून रेड चिली पाउडर और दो टीस्पून इसमें मैं धनिया पाउडर डालूँगी। नमक वगैरह हमने ग्रेवी में और भिंडी में ऐड कर दिया है पहले से ही। कसूरी मेथी डालेंगे एक टीस्पून, थोड़ा सी हाथ से क्रश करके। सारी चीज़ों को प्रॉपरली मिक्स करेंगे धीरे से, हल्के हाथ से मिलाएंगे, भिंडी टूटे नहीं। दो मिनट के लिए इसे मैं कवर कर रही हूँ, सारी चीज़ें अच्छे से मर्ज हो जाएं, सारे मसाले आपस में अच्छे से मिल जाएं, बस इतना ही। हरा धनिया डालेंगे थोड़ा सा। भिंडी मसाला भी हमारी रेडी हो गई है। आपके पास अगर ये ग्रेवी है तो फिर आप मिनटों में पचास लोगों का खाना भी बना सकते हैं। अगर आपके पास इस तरह की ग्रेवी होगी तो फटाफट से सारी चीज़ें अरेंज हो जाती है, तो ज़रूर ट्राई करें दोस्तों। सर्व कर देते हैं भिंडी मसाला को। आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। Thank you for watching. Goodbye, have a nice day.